दोस्तो हिंदु धरम में नाग देव को भगवान की तरह पूजा जाता है और नागों से जुड़े अनेक ऐसे रहसी हैं जो आज भी अनसुल्जे हैं एक ऐसी ही अनुकी सची गटना आज हम आपको बताने वाले हैं जब एक लड़की ने नाग को बनाया अपना भाई और नाग ने भाई बन कर जो किया यकीन कर नाम मुश्किल है दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले जो भी महादेव के सच्चे भक्त हैं एक बार कमेंट बॉक्स में जै महादेव कनारा जरू लगा देना दोस्तो एक समय की बार एक गाओं में एक एक ओरत दूद बेचा करती थी उसकी एक पूत्री थी जिसका नाम था सरला सरला बहुती संसकारी और सरल सभाव की थी उसकी मा का रोज का ये एक नियम था कि वो कुछ हांडियों में दूर उबाल कर उसे थंडा करने के लिए घर के बाहर आंगन में रखती थी और फिर घंटी बजाती थी और फिर कुछ सर्प वहां पर कट होते थे और उस दूर को पी लेते थे उस औरत ने अपनी बेटी सरला से कहा था कि ये जो सर्प हैं तुम्हारे भाई हैं अगर मैं ना रहूं तो तुम अपने भाईयों को याद कर लेना कुछ समय बाद उसकी बेटी बड़ी हुई और विवाहा योगी हुई तो उसकी साधी एक अच्छे खांदान में कर दी गई जिस गाउं में उनकी साधी हुई उस गाउं के मुख्या के साथ बेटे थे और जो सबसे छोटा बेटा था उसी के साध सरला की साधी हुई थी साथो बहवों में से सबसे छोटी बहु सबसे ज़्यादा संसकारी थी उसे बागी बहवे हर रोज ताना मारा करती थी कि तेरा तो इस दुनिया में कोई भी नहीं एक मात ही वो भी मर गई ऐसा सुनने के बाद भी वो किसी को कुछ भी बुरा नहीं कहती अब प्रावन का महिना आरंब हुआ चोटी बहु सरला को छोड़ बांकी सारी बहुवे बहुत ही खुश थी क्योंकि उन्हें उनके भाई लेने आने आने वाले थे और वे पूरा महिना आराम से मायचे में व्यतीत करने वाली थी सबसे बड़ी बहु छोटी बहु के पास आती है और कहती है तुम्हारा तो कोई भाई नहीं अब तुम चा करोगी पूरे स्रावन में भी तुम्हें ससुराल में ही बेटे रहना पड़ेगा और हस कर वहां से चल दी बड़ी बहु की उन कड़वी बातों को सुन छोटी बहु बहु बहुत दुखी हो जाती है और रोने लगती है और रोते रोते एक पेड़ के पास जाकर बैठ जाती है तब ही उस पेड़ से सेसनाग बहार आते हैं और उसे याद करवाते हैं कि तुम्हारी मा मुझे दूद पिलाती थी और याद करो मैं तुम्हारा ही भाई हूँ और तुम मेरी बहन तुम चिंता ना करो और मेरे साथ नाक लोग चलो एक बहन अपने भाई के घर आए ये उसका अधिकार है सेसनाग मनुष्य रूप धारण कर छोटी बहु सरला को उसके ससुराल से नाप लोग ले कर जाते हैं नाप लोग में नाग माता से उसे बहुत प्यार मिलता है उधर सेसनाग के भी छोटे छोटे बच्चे सर्पु हुई थी जिनको नाग माता हर रोज हंडा दूद पिलाया क उनका मूँ चल गया और वे बहुत ही क्रोधित हो गए और छोटी बहु को दसने ही वाले थे कि नाग माता ने समय पर आकर उन्हें ऐसा करने से रोका और उन्हें समझाया इधर समय भी हो चुका था उसे इसनाग वापर छोटी बहु सरला को उसके ससुराल छोड़ाए इस स्वादे के साथ की अगले स्रावण में फिर आएंगे इधर छोटी सरब भी बड़े हो गए थे परंतु वे छोटी बहु से बदला लेना चाते थे उन्होंने सोचा कि इस बार स्रावण में उसके घर जाएंगे और वहीं उसे डस लेंगे स्रावण का महिना सुरू हो गया छोटी बहु को पता था उसके भाई आने वाले हैं इसलिए एक दिन पहले ही उसने अपने भाईयों के लिए धंडा, दूज, मीटी, रोटी, फल, दाल ये सब बनाते रख लिया उसने अपने भाईयों के स्वागत के लिए घर के बाहर सरप रंगोली बनाई और जैसे वे उन्हें कुमकुम का तिलक किया और उन्हें मीठी रोटी और फल खिलाया और अपनी गल्ती के लिए भी माफी मांगी ये सब देख उसके सर्प भाईयों को विश्वास हो गया कि छोटी बहु से उनका मो गल्ती से जल गया था इसलिए उन सभी ने छोटी बहु को मोतियों जड़ित एक सुन्दर हार दिया और वचन भी दिया कि जो भी तुम्हारी तरह हमें मीठा थंडा दूद को लाएगा हम उसे सर्प दोश से मुक्त करेंगे तब से रावन मास के शुकलपक्ष की पंचमी तीथी को नाग पंचमी का तिवार मनाया जाता है इस दिन महिलाए नाग देव को अपना भाई मान कर मीठी दूद और फलफूर से उनकी पूजा करती है तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये कथा हमें जरूर बताएगा और कमेंट बॉक्स में जै नाग देवता जरूर लिखेगा